हेलो बच्चों, अब तक हमने पढ़ा था कवि देव में कि किस तरह से एक विरहणी कोई गोपी या राधा है, उसके वियोग के मारे उसके शरीर से पांचों तत्व है वो विलीन हो रहे हैं। अब आगे हम पढ़ेंगे, एक अभिलाष लाख लाख भांति लेखियत, देखियत दूसरो न देव चराचर में। जासो मनु राचे तासो तनु मनु राचे रुचि, भरी के उघरी जांचे सांचे करी कर में। पांचन के आगे आंच लागे ते न लोटी जाए, सांच दे प्यारे की सतीलो बैठी सर में। प्रेम सो कहत को ठाकुर न ऐठो सुनी बैठो गड़ी। हमने ये पढ़ लिया था। अगला चलते हैं। को कहो एग्जाम की दृष्टि से लगा लो। को कहो कुलटा कुलीन अकुलीन कहो, को कहो रंकनी कलंकिनी कुनारी हो। कैसो परलोक नरलोक बरलोकन में, तीनों तीनों में अलोक लोक लिकन ते न्यारी हूँ। तन जाही मन जाही देव गुरु जन जाही, जीव क्यों न जाही टेक टेर टरती न टारी हूँ। वृंदावन वारी बनवारी के मुकुट पर पीत पटवारी बही मूर्ति पे वारी हूँ। गोपी कहती है कि को कुलटा कहो, को कहो कुलटा, मुझे भले ही कोई कुलटा यानी अव्यभिचारिणी कहे, कुलीन कोई श्रेष्ठ कुल की, या अकुलीन कहो कि या फिर बुरे कुल वाली कहे। को कहो रंकिनी, को गरीब कलंकिनी और कुनारी हो कोई बुरी स्त्री कहे। कैसे परलोक नरलोक बरलोकन में, मुझे इसकी चिंता नहीं है। मेरे लिए क्या तो परलोक, क्या मानव लोक और क्या कोई श्रेष्ठ लोक, मैं ती, इन तीनों के बारे में ही नहीं सोचती। लीनों में अलोक लोक लिकन ते न्यारी हूँ, मुझे इनसे मतलब नहीं है, मेरी दुनिया तो तीनों लोकों से न्यारी है। कहने का मतलब है कि मैं लोक परलोक जैसी बातों पर विचार ही नहीं करती, न मुझे इस लोक में निंदा का डर है, न परलोक के बिगड़ने और सुधरने आदि की चिंता। मेरा भले ही शरीर शरीर बर्बाद हो जाए, तन जाही मन जाही देव गुरु जन जाही। वो कहते हैं भले ही मेरा शरीर बर्बाद हो जाए, चाहे मेरा मन है वो खत्म हो जाए, देवता गुरु अर्थात बड़े बुजुर्ग लोग भी भले ही नाराज हो हो जाएं, तन जा जीव क्यों न जाही टेक टेरा तरती न टारी हूँ। और मेरे प्राण भले ही चले जाएं, किंतु मन में जो ठान लिया है मैं उसे नहीं छोड़ सकती। अब वो मन में क्या ठाना है कि वृंदावन वारी बनवारी के मुकुट पर, कि मैं तो वृंदावन बिहारी बनवारी मुकुट धारण करने वाले तथा पीत पटवारी वही मूर्ति पे वारी हूँ तथा पीले वस्त्र धारण करने वाले श्री कृष्ण की मूर्ति पर स्वयं को न्यौछावर करती हूँ। मैंने तो अपने आप को श्री कृष्ण को समर्पित कर दिया है, इसके अतिरिक्त अब मैं और किसी विषय के बारे में नहीं सोचती। तो यहाँ पर है बच्चों अनुप्रास, यमक अलंकार है और कवित छंद है। अगला है बरुनी बघम्बर से, ये एग्जाम की दृष्टि से लगा लेना। बरुनी बघम्बर से गुदरी पलक दो काए कोए राते वसन भगोहे भेस रखियाँ। बूढ़ी बूढ़ी जल में दिन जामिनी हूँ जागे भोए, धूम सिर छायो विरहानल बिलखियाँ। असुआ फटिक माल लाल डोर डोरे सेली पहनी, भई है अकेली तज चेली संग सखियाँ। दीजिए दरस देव कीजिए संयोगिनी, ये जोगिनी वे बैठी है वियोगनी की अखियाँ। अब कोई वियोगिनी है वो अपनी आँखों को एक तपस्विनी का रूप, एक सन्यासिनी का रूप धारण किए हुए बता रही है वियोग में। तो वो कह रही है कि बरुनी बगंबर से गुदरी पलक दो, वियोगिनी की आँखों की बरोनियाँ तो मानो बगंबर या व्याग क्या कहते हैं बाघ छाल है। पलक, दोनों पलक उसकी गुदड़ी हैं। कोए राते वसन, आँखों के दोनों कोए गो की लालिमा ही वस्त्रों की लालिमा या भगवा रंग है। भगोए भेस रखियाँ, इस तरह से उसने भगवा वेश धारण कर रखा है। बूढ़ी जल में दिन जामिनी हूँ जागे भोए, और साथ ही योगी जैसे दिन रात जल में खड़ा रहता है, वैसे ही वियोगिनी की आंखें भी दिन रात वियोग दुख के कारण आंसुओं के जल से भरी रहती हैं। धूम सिर छायो विरहानल बिलखियाँ, भोए सिर पर छाया हुआ धुआं है। योगी के पास आग रहती है, योगिनी के पास विरहाग्नि विद्यमान है। विरह की अग्नि जलती है तो उस जो अग्नि जल रही है उसी का ही धुआं है जो भौहों के रूप में छाया हुआ है। असुआ फटिक माल लाल डोरे सेली पहनी, विरहिणी के आंसू ऐसे लगते हैं जैसे नेत्र रूपी योगी ने स्फटिक माला, मणियों की माला पहन रखी हो। और आंखों की लालिमा ही योगी के दुपट्टे या सेली के धागे, लाल धागे या डोरे जैसे हैं। भई है अकेली चली तजी चली संग सखियाँ, विरह के दुख से विरहिणी ने संग में रहने वाली सखियों का भी साथ छोड़ दिया है। वह उसी प्रकार अकेली हो गई है जैसे योगी अकेला रहता है। दीजिए दरस देव कीजिए संयोगिनी, ये कवि देव वर्णन करते हैं कि दूती या जो नायिका विरहियो विरहिणी नायिका है उसकी दूती उसकी सखी जाकर कहती है विरहिणी के प्रिय से कि अब तो आप उसे दर्शन दीजिए और संयोगिनी बनाकर उसे तृप्त कीजिए। जोगिनी वे बैठी हैं वियोगनी की अखियाँ, उस बेचारी की आंखें तो आपके वियोग में योगिनी बनकर बैठी हुई हैं। विप्रलम्भ श्रृंगार का वर्णन हुआ है यहाँ पर, और साथ ही यहाँ पर है वो अनुप्रास, उपमा और रूपक अलंकार है और कवित छंद है बच्चों। अगला अगला है वो एग्जाम के दृष्टि से मत लगाओ भले ही, पर है बड़ा सुंदर सा पद है कि जहरी जहरी झिनी बूंदनी परती मानो गहरी गहरी घटा घेरी है गगन में। आनी कहो श्याम मोसो चलो झूली बेको आजू फूलों न फूली न समाती भई ऐसी हो मगन में। चाहत उठ्यो ही उठी गई सो निगोड़ी नींद सोई गए भाग मेरे जागी व जगन में। आंखें खोली देखी तो न घन है न घन श्याम छाई वही बूंदे मेरे आंसू वे द्रगन में। कोई विरहिणी नायिका है, वो कहती है कि रात्रि में सपने में श्री कृष्ण मेरे आए और उन्होंने आकर के मुझे सोती हुई को उठाया और कहा कि चलो झूलने चलते हैं। तो देखा कि बरस धीरे धीरे झीनी झीनी या छोटी छोटी बूंदें पड़ रही है, वर्षा हो रही है। तो जैसे ही उन्होंने मुझे उठाया तो वो कहती है कि मैं तो नहीं उठ पाई, लेकिन नींद ज़रूर मेरी खुल गई और मैंने देखा कि वो वर्षा के रूप में जो पड़ रही थी बूंदें, वही मेरी आंखों से मानो आंसू के रूप में पड़ रही हैं। तो कोई विरहिणी नायिका कह रही है कि मैंने रात में जो स्वप्न देखा उसमें मुझे लगा कि झरझर या का शब्द करती हुई झीनी झीनी बूंदें पड़ रही हैं, यानी थोड़ी थोड़ी बूंदें पड़ रही हैं और गर्जना के साथ आकाश में बादलों की घटाएं घिरी हुई हैं। उस वातावरण में प्रियतम कृष्ण ने आकर मुझसे कहा कि चलो आज झूला झूलें। प्रियतम का यह प्रस्ताव सुनकर मैं अत्यधिक प्रसन्न हुई, मेरी खुशी का ठिकाना ही न रहा। आने कहो श्याम मोसो चलो झूली बेको आजू फूलों न समाती फूली न समाती ऐसी भई हो मगन में, कि मैं ऐसी मगन हो गई उनके कहने में कि इतनी प्रसन्न हो गई कि फूली नहीं समाई। तो चाहत उठोई उठी गई सो निगोड़ी नींद, कि जैसे ही उन्होंने जगाने से मैं झूला झूलने के लिए उठना ही चाहती थी कि अभागी दुष्ट नींद ही उड़ गई। जागने से नींद का टूट जाना मुझे दुर्भाग्यपूर्ण लगा। सोई गए भाग मेरे जागी व जगन में। मैंने अपनी आंखें खोलकर स्वप्न वाला दृश्य देखना चाहा तो लगा कि वहाँ न तो आकाश में, आंखें खोली देखी तो न घन है न घनश्याम, आंखों में न, आकाश में न तो बादल है और न घनश्याम यानी कृष्ण ही है। छाई वे ही बूंदे मेरे आंसू वे द्रगन में। तब मुझ विरहिणी को अपनी आंखों में आए हुए आंसू ही मिले, अर्थात जब तब तक तब वह दुख, इस दुख से जो रो पड़ी थी उसके आंसू ही मानो उस आकाश की बूंदों के समान उसके आंख से गिरते रहे। अनुप्रास, विप्सा और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है और मनहरण कवित्व है। तो ये तो था आपका कवि देव जो आज हम पूर्ण कर चुके हैं। अब अगला है आपके कोर्स में कवि पद्माकर, जो हम कल पढ़ेंगे बच्चों। धन्यवाद।